नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम न्यूज 24 मैं हूँ आपके साश्वता सिंग खबर गुर्दासपुर के गाउं हरपुरा की है जहां 500 रुपे को लेकर हो रहे जगडे ने एक व्यक्ति की जान ले लेने का मामला सामने आया है मरने वाले 65 वर्ष ये व्यक्ति बलविंदर सिंग की मौत के बाद उसके पारिवारिक सदस्यों मृतक केशव को बटाला के कादिया चुंगी चौक में रखकर बटाला पुलिस प्रसाशन के खिलाफ रोश प्रसाशन करते हुए आरोप लगाए हैं कि पुलिस के द्वारा पह के द्वारा पकड़ा नहीं जा रहा है वहीं दूसरी तरफ संबन्दित पुलिस अधिकारी का कहना था कि मृतक के बेटे के बयानों के आधार पर धारा 102-452 समेट दूसरी धाराओं को जोड़कर केस दर्च किया गया है और जल्दी दोश्यों को पकड़ लिया जाएगा मृतक के पारिवारिक सदस्यों ने बताया कि मामला 22 फरवरी का है जब गाउं हरपुरा में दो परिवारों में 500 रुपे के लेन देन को लेकर हो रहे जगड़े को छुड़वाने के लिए एक परिवार के 65 वर्ष ये बलविंदर सिंग को चोटे आ गई जख्मी हालत में इस्पताल दाखिल करवाया गया और इस्पताल में उसकी हालत बिगड़ गई और 24 फरवरी को उसकी मौत हो गई अज सरदार बंविंदर सिंग जो पिंड़ हार पुरा देने उनना दी कल रादी देथ होई है बाई त्रीक वाड़े देना शंगारा सिंग ते इनना दे हुवर कांगरसी परवार उनना ने कुट कुट के बेस्बाल मार मार के उदे नडा चे पेट चे उदी शाती चे बड पुल्स को गए ना पुल्स ने को युना दी सक्याद शुड़ी ना कोई उनना नू फस्टेड बगएरा देन देती इनना नू कारवेती बंद रख्या क्योंके ओ ज्यादा पेंड़ देवे चोना दाब्दभा होन करके ते कांगरसी सिगे ते कांगरसी MLA ते पुल्स पुल्स वाला ने उत्थे जिंद्रा मार के देड़ बड़ी देन दो इनकार कीता जदो असी बंदे कठे करके रोड़ा पाया ते फिर पुल्स दे कोड़ोई चाबी निकली तुन्हां वेख्या होएगा कि पुल्स वाला ने जिंद्रा खोलिया जाद के पुल्स आना पुल्स वाला ने जिंद्रा मारंदा मैं समय था के एड़ी वड़ी तक केशाई सर्दार प्रमेंदर सेंगी देथो यह वे एक सोदी च्वात तर्दी कारवाई कारके एक गोंगलुआ तो मिटी चाड़ नमारी यह ने गाले कीती है बड़ी शर्मनाग गालिया पुल्स पर पुल्स राजनेतिक दबाव की चलते इक कतल के केस में पुल्स की तरफ से 176 धारा के तहत केस दच किया जा रहा था और बाद में संदिग दवेक्तियों के खिलाफ केस की पहचान और नाम भी बताये हैं लेकिन पुल्स दोश्यों को केस में नामजद नहीं कर रही है क्यूकि मारने वालों में कॉंग्रिस के हार पुरावा मेरे पिता दा नाम सरदार बलविंदर सेंगा ते पाजी सिर्फ छोड़ा जैका 500 पईये दा चकड़ा हो याही आपस वेच मुंडे दा हाड़े परवार देवेच ते उन्नाने चकड़े देवेच शिर्फ दुझी पाल्टी ने दो तेन दिन कदी वी तरीक हो तो बेर बंदे याए ओ वेच शामल ही साथ दें डाई हो जोना दे बेटे भी नाल ही ते उन्नाने इन पाजी मेरे पापाजी समझा उन्न वाकि घए या पी कोई गालनी बैगे गाल पार लेंने आ हमेरे गाल मकाल लिए तै ने जो भी गाल लेकी पैन्ट एक साल दिमेरे तो आप नो रोब लाए गेगी कर देखों कपड़े तो नली मसीन भी तोड़ी गई है पुल्से दे कोल गए हाट या कोई कहने अंसाब नहीं किता कहने कोई याडी रपोर्ट नहीं लिखिया गी ते हुण जे अई थे स्वेर दे आये हैं ते ते करी डाट बोडी नू ताला म डिप्टी साब भी हान उसरी अर्ग बेंद पूराले तमकियां देंडे या जे तुही है 315-312 परचा लेना मा ते अही ता डेते भी यह परचा करना मा देखो जी एक हड़ा कार्चो मेरे पिता जी दैथो गी या दूसरा हड़े तो फे 312 परचा हों डे या जेड़े जगडे की वीडियो क्लिप भी सामने आई है और जब इस मामले को लेकर संबंदित पुलिस दिकारी से बात की गई तो उनका कहना था कि बलविंदर सिंग की मौत के मामले में मृतक के बेटे के बयानों के अधार पर आईपीसी की 302-452 समे दूसरी धानाओं को जोड़ कर केस दर्च किये गए हैं और तब दीशकर दोश्यों को भी जल्द पकड़ लिया जाएगा प्राइम यूस 24 के लिए जतिंदर कुंडल की रिपोर्ट अगली कारवाई को कीती जा रही है ते सर ते जन्हें मुल्जम ने जन्हाख लाफ एफायर होई है अगली कारवाई जड़ी तो जल्दी किस्तार कर ले अगली